जय गुरुदेव। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे महा इंद्रजाल सीखें यूट्यूब चैनल पर। भक्तों, जिन लोगों ने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं, वे लोग कृपया चैनल पर जाकर सभी वीडियो देख लें, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप आसानी से सिद्धि प्राप्त कर सकें। मैं आपको इंद्रजाल विद्या सिखाने का वादा करता हूँ।
जय गुरुदेव। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप लोग कैसे हैं? हम दुआ करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप जहाँ कहीं भी होंगे आप खुशहाल होंगे और आपकी पूरी फैमिली खुशहाल होगी। यही दुआ मैं दिल से देता हूँ। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जुआ जीतने का तरीका। यह बहुत ही विलक्षण प्रभावशाली प्रयोग है। ये प्रयोग के द्वारा आप इतना जुआ जीतेंगे कि आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। यह आजमाया हुआ प्रयोग है, मैं जो आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। जुआ खेलना या कोई अच्छी बात नहीं होती है। यदि इसकी लत लग जाती है तो वह लत छूटती नहीं है। मेरी तो सलाह भक्तों यही है कि आप जुआ मत खेलें। जुआ खेलने से भक्तों काफ़ी नुकसान होता है, लेकिन फिर भी भक्तों यदि आप पहले जुआ हार चुके हैं, आप पहले जुआ सट्टा या लॉटरी में हार चुके हैं, यदि आप बिल्कुल बर्बाद हो चुके हैं और आप चाहते हैं यदि आपका पैसा वापस हो जाए, यदि आपके दिमाग में ऐसे प्रश्न उठते हैं और आप काफ़ी परेशान रहते हैं, ये प्रयोग के द्वारा आप किस तरीके से जुआ जीतेंगे उसकी मैं पूरी विधि बताऊंगा। वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप न करना। यदि आपने वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप कर दिया तो आपसे बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी छूट सकती है। मेरा निवेदन है आपसे कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा और समझिएगा। जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ इसी तरीके से आपको प्रयोग करना है, निश्चित ही आप जुआ जीतेंगे। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, इस प्रयोग को कैसे करना है और किस दिन करना है, इसका रिजल्ट कितनी देर में देखने को मिलता है, तो चलिए हम आपको बता देते हैं। लेकिन इससे पहले भक्तों, यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर दें। इससे भक्तों यह होगा, हम जब भी वीडियो अपलोड करेंगे इसकी सूचना आपको मिलेगी सबसे पहले। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक और छोटी सी जानकारी दे देता हूँ। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, यदि आपको इंद्रजाल विद्या सीखना है, आपको इंद्रजाल विद्या से किसी भी प्रकार से संबंधित यदि आपको वीडियो चाहिए, मैंने इसके ऊपर विस्तार से वीडियो बना चुके हैं। वो वीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप देख करके और अच्छी से अच्छी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद आप मंत्र सिद्धि भी कर सकते हैं, रेखा बंधन भी कर सकते हैं। ये भी आप जान जाएंगे कि इंद्रजाल विद्या को किस मुहूर्त में सिद्ध किया जाता है जिससे सफलता प्राप्त होती है। ये प्रयोग करने के लिए आपको किन किन सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, सो आप ध्यान से देखिएगा। आपको थोड़ा सा सिंदूर ले लेना है, ये डिब्बी में मेरे पास सिंदूर है, और आपको थोड़ा सा मौली ले लेना है, हमारे यहाँ इसे कलावा भी कहा जाता है।
और आपको दो फूल वाली लौंग ले लेना है। तो देखिएगा भक्तों, इस तरीके जो फूल वाली लौंग हो वो आपको ले लेना है। आपको दूसरी सामग्री में छोटी सी पीपल की जड़ ले लेना है, लेकिन इस जड़ को कहाँ पे प्रयोग करना है वो आप ध्यान से सुनिएगा। यह प्रयोग आप किसी भी दिन कर सकते हैं, चाहे दिन हो या रात हो, उस समय पर आप कर सकते हैं। यह स्वतः सिद्ध प्रयोग है। तो आपको सबसे पहले दो लौंग ले लेना है फूल वाली, और ये लौंग लेकर के आप उस स्थान पर चले जाइए जहाँ पर जुआ सट्टा या लाटरी हो रहा है। और उस स्थान पर पहुँचने के बाद में इन दोनों लौंग को आपको अपने मुख में रख लेना है और मुख में रख करके आप वहाँ पर थोड़ी देर रुकिएगा। वहाँ पर जितने भी लोग बैठे हुए हों उनका आपको एक बार चक्कर लगा देना है। उसके बाद आपको चुपचाप वापस चले आना है और आकर के आप पीपल वृक्ष के नीचे आ जाइएगा। पीपल वृक्ष के नीचे से आपको थोड़ी सी जड़ ले लेना है और जड़ लेकर के और वो जो दो लौंग आपके मुख में हैं उन्हें निकाल करके उसके बाद में ये दोनों लौंग लेकर के आप पीपल की जड़ के ऊपर रख करके और मौली से लपेट देंगे चारों तरफ से इस तरीके से। और लपेटने के बाद में इसे हाथ से तोड़ देना है इस तरीके से। आपको ध्यान है काटना नहीं है और इस तरीके से कर लेना है। देखिएगा भक्तों, ये दोनों लौंग के फूल जो हैं ऊपर होना चाहिए। और फिर आपको सिंदूर ले लेना है। सिंदूर लेकर के अनामिका उंगली से, ये वाली अनामिका उंगली होती है भक्तों, अनामिका उंगली से आप सिंदूर लेकर के लौंग के दोनों फूलों पर आपको लगा देना है इस तरीके से। और उसके बाद में पीपल वृक्ष के पास में रख देना है, इस तरीके से रख देना है। उसके बाद आप हाथ जोड़ करके कहिएगा कि मैं जुआ सट्टा या लाटरी आप जो भी खेलने जा रहे हो उस चीज़ का आपको नाम लेना है और यह कहना है कि मैं जैसे ही जाऊं मैं जुआ जीतना प्रारंभ कर दूं, ऐसी शक्ति इसमें प्रकट कर दीजिए। ये बोल करके आप इस जड़ को उठा लीजिएगा। ये जड़ को आप उस जेब में रखिएगा जिस जेब में आपके पैसे पड़े हुए हों, उसी जेब में आपको इसको रख लेना है। उसके बाद आप जाइएगा और जुआ खेलिएगा। उसके बाद आप देखिएगा भक्तों, आप बैठते बैठते ही जुआ जीतने लगेंगे। यह आजमाया हुआ प्रयोग है। इसके द्वारा भक्तों कई सारे भक्त हमारे जुआ जीत चुके हैं। लेकिन ध्यान रहे भक्तों, जुआ जीते हुए पैसों का आपको चौथाई हिस्सा आपको दान दक्षिणा कर देना है और जो तीन हिस्सा बचे उसको आपको अपने प्रयोग में लेना है। इस तरीके से आपका यह प्रयोग हर बार सफलता प्राप्त कर देगा। आशा करता हूं भक्तों आपको वीडियो समझ में आया होगा। यदि आपको समझने में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करिएगा, आपके कमेंट का जवाब हम जरूर देंगे। हम मिलते हैं भक्तों आपसे अगले वीडियो में एक और जानकारी लेकर, और तब तक के लिए आप सभी को प्यार भरा जय गुरुदेव।